हलो दोस्तों नमस्कार स्वागता है आप सभी लोगों का स्टड़ी आई की उपर स्टड़ी के साथ आप लोग जुड़ चुके हैं मैं शुबम सरधालिया एक और विशेप एक और टॉपिक पर बात करने के लिए आगया हूँ दोस्तों आप चाहें तो इंस्टाग्राम, फी मिसाइल हैलीना का सफल परिक्षन जो है वो भारत द्वारा किया गया है तो विस्तार से जानेंगे क्या है ये एंटी टैग गाइडिड मिसाइल हैलीना क्या इसकी इंपोर्टेंस है देश के डिफेंस को ले करके दोस्तों अगर आप सिविल सर्विसेज के लिए प्रिपेर इन सभी के लिए बहतरीन स्मार्ट कोर्से डॉटकॉम या स्टरी आई क्यों की आप पर मौझूद है इन कोर्से की मदद से आप अपनी प्रेपरेशन को बहुत बहतर बना पाएंगे स्टरी आई क्यों कि किसी भी कोर्स में आप अन्रोल करते हैं ये कोट शुप 33 इस कोट क trial of the third generation fire and forget class missiles developed by DRDO दोस्तों DRDO देश की premier agency है जो देश की सुरक्षा से संबंदित उपकरन जो है वो बनाती है देश के defense को strong करने के लिए लगलग technologies का इस्तेमाल करके weaponry और surveillance system जो है वो DRDO तयार करता और इसी DRDO ने anti-tank guided missile दोस्तों anti-tank guided missile नाम से समझ आता है anti-tank या नी टैंक या किसी भी armored vehicle के against उसको निस्तों नाभूत करने के लिए missile जो है वो काम करती है तो anti-tank और guided missile है guided missile दोस्तों वो होती है जिसको उसकी trajectory के दोरान उसका route जो है वो बदला जा सकता है यानि कि एक जगा से आपने इसको fire किया यह इस route पे जारी लेकर आपको लगा कि इसके रास्ते को बदलने की ज़रूरत है उसको बीच रास्ते में आप इसका track जो है वो बदल सकते हैं इसको रास्ते में आप guide कर सकते हैं अगर आपको लगें कि आपको इस missile को किसी दूसरे target पे ले जाना यह normally क्या होता है कि किसी mobile vehicle को hit करना यानि कि आपने एक anti-tank guided missile जो है वो launch करा यहाँ पर एक vehicle को hit करने के लिए लेकिन जैसे ही आपने missile launch करा यह vehicle जो है इसने अपनी location जो है वो बदल ली तो आप इस missile को रा 7 km की यानि कि लक्षय को 7 km दूद से यह जो है वो attack कर सकती है it is designed and developed for integration on the weaponized version of advanced light helicopter ALH दोस्तो advanced light helicopters दर असल एक विशेज प्रकार के helicopters होते है जिनका इस्तेमाल combat और non-campatrol में किया जाता है भारत के पास advanced light helicopter धूब जो है वो काफी जादा famous है तो इसका इस्तेमाल जो है वो भार सेना द्वारा किया जाता है इस हेलीना मिजाइल को इस तरीके से बनाया गया है कि इस advanced light helicopter की weaponry में शस्त्र जो helicopter के उपर हत्यार लगाये जाते हैं वहाँ पर integrate हो सकता है यानि कि इस मिजाइल को helicopter से भी launch किया जा सकता है और इसी तरीके से इसको launch हो है वो किया गया आप यहा पोकरान रेंज में इसको test किया गया है यह आप देख पा रहे हैं तो हेलीना जो है वो DRDO की laboratory जो की हैदराबाद में मौझूद है उनके द्वारा बनाया गया है under missile strategic systems DRDO scientist का कहना है कि हेलीना मिजाइल जो है it is all weather day and night capability and can defeat battle tanks with conventional armors as well as explosive reactive armors कोई भी प्रकार का tank हो चाहे वो conventional गोला वारूद लेकर के चलता हो या explosive reactor armor उसके उपर लगा हो यह missile जो है उसको भेदने में चाहे दिन का समय हो चाहे कैसा भी मौसम हो यह missile जो है इसको fire करके किसी भी armored vehicle को tank आदी को निशाना बनाया जा सकता है it has been developed for integration with choppers in both army and air force सेना और वायो सेना दोनों के helicopters के साथ में इसको integrate किया जा सकता है और helicopter से इसको लक्षे पर target जो है वो किया जा सकता है advanced light helicopter droove के साथ में इसको integrate किया गया है इस droove helicopter के साथ integrate करने के कारण इस helena missile को droove astr के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों यह important हो सकता है term droove astr recently seen in news was related to तो helena missile को ही droove astr भी कहा जा रहा है क्योंकि advanced light helicopter droove के साथ integrate करके droove और astr यानि droove के weapons तो helicopter है droove और उसके weaponary में इसको शामिल करके वहाँ से missile को fire किया जाता है जिस वचा से इसको droove astr कहा जाता है helena के अंदर काफी सारी capabilities है it can engage targets in both direct hit mode as well as top attack mode दोस्तों दो प्रकार के attacks होते हैं जब भी हवाई हमला किया जाता है इन दोनों को अगर हम समसें सबसे पहले आता है top attack mode यहाँ पर क्या होता है कि missile जो है वो अपने target से पहले कुछ उंचाई पर जाती है माली जी यहाँ target है तो missile को ऐसे launch करने के बज़ा इस तरीके से height पर भेजा जाता है रोवहाँ से बहुत तेजी से missile जाकर के target को जो हो hit करती है इसको top attack mode कहा जाता है और दूसरा है direct hit mode तो direct hit mode में क्या होगा कि कोई भी height जो है वो missile attain नहीं करेगी सीधा जाकर के जो object है इसको low altitude में रहकर के ही अठंबला जो है वो कर देगी तो इस प्रकार से अगर हम helicopter की मदद से देखे अगर ये target है तो direct attack में missile जो है वो इस तरीके से जाएगी जबकि top attack में missile जो इस तरीके से उपर जाके फिर hit करेगी तो ये दोनों ही capabilities रखती है यानि कि अगर हम चाहते है direct hit attack करना हम वो भी कर सकते है तो वो भी हम इस हैलीना missile से कर सकते है दोस्तों हेलीना missile starting में मैंने आपको बताया anti-tank guided missile है anti-tank यानि कि जो armored vehicle होते है tank क्या है कोई भी ऐसा वाहन जिसके उपर बारूद लगा है जिससे किसी को निशाना बनाया जा सकता है उस armored vehicle के खिलाफ काम करने के लिए guided missile है कि इसको इसकी trajectory में इसके रास्ते में भी direction या speed बदलने के लिए guide किया जा सकता है anti-tank missiles हो है यह guided missiles होती है जिनको इस उदेशय के साथ बनाया जाता है कि damage heavily armored vehicles and tanks बड़े बकतर बंद वाहन जो की चारो तरफ से covered होते हैं armored होते हैं और बड़े tanks को नश्च करने के लिए anti-tank missiles को बनाया जाता है anti-tank missiles हो है वो अलग-अलग sizes के आती है small है, medium है, large है उस तो नाम से समझाता है small anti-tank missiles हो है वो छोटे स्थर का कोई छोटा vehicle है उसको हमला करना है उसके लिए इस्तेमाल होती है small anti-tank missiles हो है they can be carried by a single person and shoulder launched आप सभी ने movie जादी में देखा होगा कंधे पे रख करके rocket जैसा launch हो है वो किया जाता है, इसे rocket launcher भी कहा जाता है तो उस तरीके की missiles अगर वो किसी armored vehicle को उड़ा सकती है तो वो small anti-tank missiles कहलाएंगी medium-sized missiles हो है, उनके लिए soldiers की टीम लगती है, 5-10 सैनिक मिल करके उसको carry करते है और उसको launch करते है और फिर आती है large anti-tank missiles ऐसे की है लीना, ऐसी missiles हो है इनको aircraft के उपर यह battle tank के उपर लगा करके हमला जो है वो किया जा सकता है दुश्मन के उपर, यह missiles हो है, उदेश्य यही है कि दुश्मन के जो हत्यार बंद या बक्तर बंद वाहन है, उनको निशाना बनाया जा सके प्रारंब में शुरुवाती दोर में जो anti-tank missiles बनाई गई थी, वो इस तरीके से बनाई गई थी कि उनको target के नसदीक जाकर के attack करना होता था, यानि कि अगर इस वाहन के उपर हमला करना है तो इसके close जाकर के हमला जो है वो किया जा सकता है, प्रारंब में initially ऐसी anti-tank missiles जो जैसे हमने हलीना के case में देखा, 7 km दूर से हमला जो है वो किया जा सकता है, इससे क्या होता है, कि आप एक safer distance पे रह करके दुश्मन के बक्तरवंद वाहन को निशाना बना सकते हैं और भारी नुखसान जो है, वो पहुँचा सकते हैं, दोस्तों हमने starting में बात करी कि ये third generation variant था, तो यहाँ पर missiles के अंदर generation दरासल क्या significance है, तो यहाँ पर generation जो है, वो guidance system पर depend करती है, दोस्तों किस तरीके से missile जो है, वो अपना रास्ता टाय करेगी, क्या उसको रास्ते में guide करने की जरूरत पड़ेगी, क्या उसके movement को control करने की जरूरत पड़ेगी, या वो अपन आप जाएगी, इस आधार पर generation जो है, वो decide होती है, सबसे पहले first generation जो है, these are guided by manual commands and missile is geared to the target, manually, जो first generation missiles थी, उनको इनसान द्वाला निर्देशित किया जाता था और जब तक missile launch होने के बाद अपने target पे hit नहीं कर जाती थी, तब तक इसके पूरे के पूरे रास्ते को manually control किया जाता था, और फिर ये target को hit करती थी, तो ये सबसे पहली generation थी, उसके बाद second generation आई, तो second generation जो है, इसको semi-automatic generation कहा गया, क्योंकि यहाँ पर कुछ commands जो है, वो automatic थी, और कुछ समय के लिए, यहाँ पर एक विक्ति को जो है, वो इसके उपर नजर रखनी होती थी, ये पहली generation में तो इसको बिलकुल target तक खुद पहुचाना था, लेकिन दूसरी generation में क्या था, कि आपने missile को launch तो कर दिया, लेकिन आपको यहाँ पर मौझूद रहना होगा ये देखने के लिए, कि ये missile अपने target को सही डंग से hit करती है, या नहीं करती है, दोस्तों, first or second generation में एक सबसे बड़ी drawback थी, कि यहाँ से अगर missile का हमला होता है, क्योंकि हमारे पास first or second generation missile थी, यहाँ पर एक soldier का रहना जरूरी था, अब दुश्मन को पता है कि ये missile जो इस particular area से आई है, वो इसकी retaliation में अगर वापिस attack करता है, तो ये जो soldier यहाँ पर मौझूद है, इसकी जान जा सकत है, इस वचा से अब third generation missiles आई हैं, जिनको fire and forget के नाम से जाना जाता है, यानि कि एक बार fire कर दो और उसके बाद भूल जाओ, ये guided missiles हैं, जिनके अंदर optical imager लगा होता है, यहाँ laser की मदद से ये अपने target को hit करती है, आपने missile के अंदर target जो है, वो lock कर दिया, कि missile को इस target पे hit कर जाएगी, इनको fire and forget missiles कहा जाता है, यानि कि इनको एक बार fire कर दिया, उसके बाद विक्ति जो है, वो वहाँ से बाहर आ जाए, यानि कि अगर इसके launching area में, जहां से इसको fire किया गया, अगर दुश्मन उसके उपर जवाबी हमला भी करता है, तो यहाँ से जो इसको launch करने बाला देखती है, वो पहले बाहर आ चुका होगा, इस बचा से उसकी जान जो है, वो बच सकती है, तो इस तरीके से अलग-अलग generation होती है, हलीना जो है, वो third generation missile है, उसके बाद आता है, दोस्तो, DRDO ने इस प्रकार की काफी सारी missile जो है, वो design की है, जिसमें anti-tank missiles की अलग- के करके समझते हैं, दोस्तो, सबसे पहले नाग, कुछ साल पहले 2020 में इसको जो है, वो successfully test fire किया गया था, ये नाग missile जो है, again, third generation fire and forget missile है, जो की enemy tanks को निशाना बनाने के लिए बनाई गई थी, इसके अलावा आती है, MPATGN, जिसका नाम है, man portable anti-tank guided missile, नाम से समझ आता है, anti- anti-tank guided missile क्या है, ये हमने समझ लिया था, man portable क्या होता है, man portable का आर्थ था, कि ये जो anti-tank guided missile है, ये वजन में हलकी होती है, एक व्यक्ति इसको उठा करके एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, और individual व्यक्ति इसको fire जो है, वो कर सकते हैं, करीब 15 kg वजनी ये missile जो है, वो मौझूद है, इसके अंदर भी fire and forget capacity है, और infantry use के लिए, यानि कि जो थल सेना है, अगर उनको दुश्मन के tank को उड़ाना है, तो ऐसा तो है नहीं कि वो air force को बोलेंगे, कि आप अपने helicopter को लेके आई, और हलीना से उड़ाईए, तो उनके इस्तेमाल के लिए man portable, scenic जो ह वो इस missile को अपने आप उठा करके जो है, वो use कर सकते थे और दुश्मन को निशाना बना सकते थे, इसके लावा दोस्तों, संत है, जो कि stand-off anti-tank missile है, जो कि develop अभी की जा रही है, जो कि MI-35 helicopter से इसको launch किया जाएगा, जिस तरीके से हैलीना को advanced light helicopter droove से launch किया जाएगा, उसी तरीके से, संत missile, smart stand-off anti-tank missile, MI-35 helicopter से इसको launch किया जाएगा, इसको भी develop किया जा रहा है, इसके लावा एक और missile है, जो कि ATGM for MBT, anti-tank guided missile for main battle tank, अरजुन, दोस्तों, main battle tank, भारत के सेना का सबसे important, या one of the most important battle tank है, अरजुन, इसके लावा भीमा है, तो, जो advanced technology की मदद से anti-tank guided missile बनाईगे है, जो कि main battle tank, अरजुन के उपर लगाई जाएगी, ये एक laser guided ammunition है, जो कि 125 mm rifle gun, अरजुन टैंक से जो है, वो launch की जा सकते है, यानि कि ये missile है, ये anti-tank missile है, लेकिन इसको launch कहां से किया जा सकता है, अरजुन टैंक से इसको launch किया जा सकता ह जानि के टैंक के उपर जो gun लगी होती है, 120 mm की gun है, वहाँ से इसको जो है, वो launch किया जा सकता है, ये specially बनाई गई है, अरजुन टैंक के लिए, तो अलग अलग प्रकार की anti-tank missiles हो है, वो DRD ने बनाई है, जिसमें से हेलीना missile को हाल ही में test fire किया गया, क्या हेलीना missile है, क्य किसी भी exam preparation में आप शामिल है, study IQ पर आपके लिए बहतर in smart courses available है, इन courses की मदद से आप अपनी preparation को बहुत बहतर मना सकते हैं, definitely in courses में enroll करें, study IQ के किसी भी course में आप enroll करते हैं, ये code SHUB33 इसका जरूर इस्तेमाल कीजेगा, आप massive discounts सभी courses पे ले पाएंगे, thank you very much, all the best, keep working hard, bye bye, take care, जाहिद